हे एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 2016 का सीटेट का पेपर टू। इससे पहले हम 2014 और 2015 के कंप्लीट पेपर कर चुके हैं। 2011 से लेकर 2023 तक के सभी सीटेट के पेपर हम कर रहे हैं। अगर हम टोटल करें इनका तो 40 से भी ज़्यादा पेपर बनते हैं। तो अगर आप इतने ज़्यादा पेपर की प्रैक्टिस कर लोगे तो और एमसीक्यूज़ करने की आपको क्या ही ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि क्वेश्चंस बार बार रिपीट ही होते हैं। जो ऑप्शंस होते हैं क्वेश्चंस के उनमें से ही क्वेश्चंस बना दिए जाते हैं। हर बार कोई नया क्वेश्चन नहीं बनता, मुश्किल से दो या दो से तीन क्वेश्चन ही नए देखने को मिलते हैं। वो भी अगर आपने अच्छे से बेसिक कर लिया है और प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस अच्छे से की है तो आप आराम से पेपर निकाल सकते हो। ठीक है, तो ये स्टार्ट करते हैं टू थाउजेंड का सिक्सटीन का पेपर, पेपर टू है ये। फर्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is a good example of scaffolding learning of a problem solving task till the student is able to do it by herself. अब स्कैफोल्डिंग का सिद्धांत किसने दिया था? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, लेव वाइगोत्स्की ने दिया है। स्कैफोल्डिंग होती है एक मदद, एक हेल्प, एक गाइडेंस जो किसी बच्चे को दी जाती है जब वो आ, किसी एरिया में कमज़ोर होता है, अपना काम नहीं कर पाता, फिर उसे स्कैफोल्डिंग दी जाती है और फिर वो उस हेल्प से अपना काम है वो कर लेता है। तो यही पूछा है कि आ, कौन सा आधारभूत सहायता का एक अच्छा उदाहरण है। तो फर्स्ट है समस्या का समाधान जल्दी देने के लिए पुरस्कार देना, उसे यह बताना कि हर बार प्रयास द्वारा कर सकती है, उसे आधा समाधान किया उदाहरण उपलब्ध कराना, उससे कहना कि जब तक वह समस्या का समाधान नहीं कर लेती वह घर नहीं जा सकती। देखो ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता, ये तो पनिशमेंट हो गई। समस्या का पुरस्कार देना ये भी नहीं हो सकता। तो जो यहाँ से बेस्ट ऑप्शन बन रहा है ये वो है सेकंड, जो वो खुद ही करेगी। Telling her that she can do it by trying again and again. अभ्यास का नियम भी ये बताता है थॉर्नडाइक द्वारा कि प्रैक्टिस के द्वारा जो पहले नहीं आता था वो सीखा जा सकता है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ से सही हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, आपकी कक्षा में सीखने की विविध शैलियों वाले बच्चे हैं, उनका आकलन करने के लिए आप उन्हें क्या करेंगे? समान अनुदेशन देंगे तथा उसके बाद बच्चों द्वारा परीक्षण में प्राप्त अंकों के अनुसार उनको नामित करेंगे। बिल्कुल नहीं करना, नामित करना एक ग्रेड देना मार्क के अकॉर्डिंग तो नेगेटिव स्टेटमेंट है। कार्यों और परीक्षणों के एक समान सेट देंगे, विविध प्रकार के कार्य और परीक्षण देंगे या परीक्षण पूरे करने के लिए एक समान समय देंगे। तो यहाँ से जो ऑप्शन जा रहा है वो ये जा रहा है कि विविध प्रकार के कार्य और परीक्षण देंगे, variety of task and test, very positive word. Third option सही हो जाएगा। हमें हमारी क्लास में बहुत सारे अलग अलग टाइप के बच्चे होते हैं तो उनके लिए अलग अलग शैलियाँ अपनानी चाहिए पढ़ाने के लिए। Nowadays, there is a tendency to refer to wrong concept of children as alternative conceptions. This could be attributed to. आजकल बच्चों की गलत धारणाओं को वैकल्पिक धारणाएं कहने की एक प्रवृत्ति है, इसे कहा जा सकता है। तो इसे क्यों कहते हैं गलत धारणाओं को वैकल्पिक धारणाएं? बच्चों की समझ में सूक्ष्म भेद करना और उनका अपने सीखने के प्रति निष्क्रिय होना, बिल्कुल नहीं, पैसिव नहीं होना, एक्टिव होना है।
Recognition that children are capable of thinking and their thinking is different from that of adults, हाँ ये बात ठीक है। Using fancy terms to describe children errors, ऐसा कुछ नहीं है। Children being thought of as adult like in their thinking, नहीं बिल्कुल एडल्ट से अलग होते हैं बच्चे, लेकिन सोच रखते हैं अपनी, तो यही ऑप्शन सही है। पहचानना कि बच्चे सोच तो सकते हैं लेकिन उनकी सोच है वो बड़ों से भिन्न होती है, इसलिए वो किसी चीज़ के बारे में अपने ही कंसेप्ट रख देते हैं, तो उन रॉन्ग कंसेप्ट को, अम, ऑल्टरनेटिव कंसेप्शन आजकल कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक माध्यमिक विद्यालय की कक्षा कक्ष में शिक्षक की भूमिका का सर्वोत्तम वर्णन करता है? देखो यहाँ से फर्स्ट वर्ड में ही डिस्करेजिंग आ गया, तो डिस्करेज तो बिल्कुल नहीं करना, तो यहीं से ऑप्शन कट जाएगा। Using power point presentation, providing opportunity for discussion, promoting students to compete amongst themselves for the first position, compete नहीं करना फर्स्ट पोजीशन आने के लिए। पावर पॉइंट भी ठीक है, लेकिन यहाँ से जो बेस्ट ऑप्शन बन रहा है प्रोवाइडिंग अपॉर्चुनिटीज फॉर डिस्कशन। अगर बच्चा आपस में डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे, तो बहुत अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा उन्हें अपनी, अ, थिंकिंग को रिप्रेजेंट करने का और अपनी सोच विचार रखने का और लर्निंग करने का, सीखने का। तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, बेस्ट क्लासरूम यही होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और आपको भी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करने हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट है, which one of the following statements about motivation and learning is correct? Motivation doesn't help any role, doesn't have any role to play in learning, ऐसा बात नहीं है। मोटिवेशन बहुत हेल्प करता है लर्निंग में, और मोटिवेशन बाहरी भी हो सकती है, आंतरिक भी हो सकती है, लेकिन जो आंतरिक मोटिवेशन होती है वो ही फायदेमंद होती है, उसी से लर्निंग होती है। Learning is effective only when the students are motivating using external rewards. नहीं, अगर बाहरी रिवॉर्ड्स मतलब किसी ना किसी प्राइज की वजह से पढ़ रहे हैं तो वो पढ़ेंगे ज़रूर, लेकिन उसको लर्निंग नहीं कहा जा सकता। Learning is effective only when the students have intrinsic motivation, a desire to learn from inside. हाँ ये बात बिल्कुल ठीक है। Learning is effective only when the students are extrinsically motivated. बाहरी मोटिवेशन नहीं, अंदर से अगर मोटिवेट होंगे बच्चे तो बहुत अच्छे से लर्निंग कर पाएंगे, पढ़ पाएंगे, तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। Which one of the following statements about learning is correct? सीखना एक निष्क्रिय ग्रहणशील प्रक्रिया है। नहीं, पैसिव नहीं, एक्टिव प्रोसेस है। Learning doesn't depend on learners previous knowledge, बिल्कुल नहीं, ये भी गलत स्टेटमेंट है क्योंकि प्रीवियस नॉलेज पे लर्निंग डिपेंड करती है, हमेशा याद रखना। सेकंड भी कट जाएगा। Learning is equivalent to acquisition of skills या फिर learning is facilitated by social actions. देखो यहाँ से जो बेस्ट है वो यही है कि learning is facilitated by social action, सीखने को सामाजिक क्रियाएं हैं वो सुविधा देती है, ठीक है।
जो सामाजिक क्रियाएं होती हैं, सोशलाइजेशन ही सीखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। Which one of the following is an important activity to enable children to learn? Reward, dialogue, lecture या फिर इंस्ट्रक्शन। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण गतिविधि जो सीखने के लिए सक्षम बनाती है, महत्वपूर्ण छांटना है, रिपोर्ट नहीं है, लेक्चर नहीं है, इंस्ट्रक्शन नहीं है, डायलॉग। आपस में जो चर्चा करेंगे, डायलॉग करेंगे, वाद विवाद करेंगे तो बहुत अच्छी लर्निंग होगी, तो डायलॉग यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। Which one of the following statements about development is correct? Development proceeds from birth to adolescence in a forward manner, then it goes backward. Backward कभी नहीं जाता डेवलपमेंट, तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, सॉरी फर्स्ट ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। Development changes go forward in a straight line नहीं, स्ट्रेट लाइन में नहीं, मल्टी डायमेंशनल होता है, मल्टीपल वेज में होता है। Development occurs at a different rate among different individuals, ये बात सही है। Development occurs at a very fast pace from birth till adolescence and then it stops, ऐसी कोई बात नहीं है। जो डेवलपमेंट होता है वो ऑल्टरनेट चलता है, मतलब आ, जैसे कि एडोलसेंस में आके फास्ट हो जाता है, चाइल्डहुड में थोड़ा सा स्लो रहता है, तो फोर्थ ऑप्शन भी यहाँ से गलत है। जो थर्ड ऑप्शन है वो सही है कि जो विकास होता है भिन्न व्यक्तियों में भिन्न गति से होता है। हर किसी इंडिविजुअल डिफरेंस जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक है डेवलपमेंट की वो पढ़ी होगी आपने कि बहुत सारे इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं और अलग गति से विकास होता है हर पर्सन में, तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। Middle childhood is the period from, middle childhood होता है उसकी अवधि जो मानी जाती है वो मानी जाती है छः से ग्यारह ईयर्स। देखो दो से छः साल, देखो बर्थ से दो ईयर तो सेंसिटिव मोटर जो इन्फेंसी होती है, तो इन्फेंसी की अगर मैं सही बात करूँ प्रॉपर तो इन्फेंसी मानी जाती है ज़ीरो से लेकर ग्यारह मंथ तक, ठीक है। और जो अर्ली चाइल्डहुड है वो माना जाता है दो साल से लेकर छः साल तक। मिडल चाइल्डहुड माना जाता है छः से ग्यारह साल तक, और जो लेटर चाइल्डहुड है वो माना जाता है ग्यारह से चौदह साल तक। लेकिन हमें जो है इन सब की जो चीज़ें वो ऑप्शंस के हिसाब से छांटनी होती है। कई बार ऑप्शन में कुछ मिलता है, कई बार ऑप्शन में कुछ मिलता है। बेसिकली एनसीईआरटी के हिसाब से यही चीज़ें सही है, लेकिन यहाँ से हमें मिडिल चाइल्डहुड पूछा है तो छः से ग्यारह आ जाएगा। लेकिन अगर इन्हीं ऑप्शंस के हिसाब से हमसे लेटर चाइल्डहुड पूछा होता तो भी छः से ग्यारह ही आता इन ऑप्शंस के हिसाब से। तो हमें हमेशा ऑप्शंस के हिसाब से ही चलना होता है, तो यहाँ से फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है, छः से ग्यारह ईयर्स। किसी व्यक्ति को आकार देने में वातावरण के घटकों की कोई भूमिका नहीं होती, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की वृद्धि उसकी आनुवंशिक संरचना से निर्धारित होती है। यह कथन क्या मतलब, किसी व्यक्ति को आकार देने में वातावरण के घटकों की कोई भूमिका नहीं होती, ये बात तो ठीक नहीं है, क्योंकि वातावरण, एनवायरनमेंट और हेरिडिटी बहुत इक्वल रेशो में इफेक्ट करते हैं किसी बच्चे के डेवलपमेंट को, सब कुछ। तो ये स्टेटमेंट ठीक नहीं है। तो ठीक नहीं है, हाँ ठीक नहीं है, ठीक है, ठीक है वाले तो कट जाएंगे, ठीक है ठीक है कट जाएंगे, ठीक नहीं है ठीक नहीं है, क्योंकि बहुत से शोध यह सिद्ध करते हैं कि विकास में वातावरण का बड़ा प्रभाव पड़ सकता है। हाँ ठीक बात है। ठीक नहीं है क्योंकि वातावरण के घटक किसी व्यक्ति की वृद्धि और विकास में कम योगदान करते हैं, कम योगदान नहीं इक्वल ही योगदान करते हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन ही सही हो जाएगा। बहुत से शोध यह सिद्ध कर चुके हैं कि विकास में वातावरण का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है।
तो फर्स्ट ऑप्शन ठीक है यहाँ से। Dash is a process through which a human infant begins to acquire the necessary skills to perform as a functioning member of the society. अगर सोसाइटी की बात हो रही है तो सोशलाइजेशन ही सही हो जाएगा। सोशलाइजेशन ही प्रोसेस होती है जहाँ पे वो समाज में रह के वहाँ के कौशल का अर्जन करता है, तो सोशलाइजेशन सेकंड ऑप्शन सही है। According to पियाजे which one of the following factors plays an important role in influencing development. जो पियाजे ने कहा, क्या कहा है, तो रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट स्किनर ने दिया है बेसिकली। लैंग्वेज पे पियाजे ने बहुत कम बात की है, वाइगोत्स्की, नॉम चॉम्स्की, इन्होंने लैंग्वेज पे ध्यान दिया। इमिटेशन अल्बर्ट बंडूरा की है। तो जो पियाजे ने कहा है वो यही कहा है कि भौतिक विश्व के साथ अनुभव, experience with the physical world, जो बच्चे हैं वो अपने आसपास के एनवायरनमेंट से, अम, अंतःक्रिया करके सीखते हैं। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। The cognitive ability that comes in pre operational period. Pre operational से याद आते हैं जीन पियाजे, जिन्होंने चार स्टेजेस दी हैं, sensory motor, pre operational, concrete operational, फिर फॉर्मल ऑपरेशनल। तो क्या-क्या, अ, जो ये खूबियाँ होती है ये मैंने अपनी वीडियो में बहुत अच्छे से कराया हुआ है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट ही लिखे हुए हैं, कोई फालतू चीज़ नहीं। जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं कि कौन सी, अ, कौन सी एज में, कौन सी प्री ऑपरेशनल स्टेज में क्या-क्या जो एनिमिज्म होता है वो किस में होता है, सब कराया हुआ है। देखो हाइपोथेटिक जो डिडक्टिव है फॉर्मल ऑपरेशनल में होती है, तो ये काट दो। प्री ऑपरेशनल की एज होती है दो से सात साल तक। तो एबिलिटी ऑफ एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग बिल्कुल नहीं, ये भी फॉर्मल ऑपरेशनल में होती है। Ability of goal directed behaviour या फिर ability to take others perspective he concrete operational में आती है। तो यहाँ से सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, goal directed behaviour. Goal directed behaviour का मतलब क्या होता है कि किसी बच्चे को मान लो बॉल दिख रही है तो उसे बॉल की साइड ही जाना है, चाहे उसे कोई बुलाता रहे, कोई कुछ करता रहे, ये होता है ability of goal directed behaviour. तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। बेसिकली ये सेंसरी मोटर स्टेज में भी होता है same. Which one of the following is a correctly matches matched pair? समा, हाँ, social contract orientation, punishment and obedience, good boy and good girl. अच्छा, ये, आ, इस, इन सबको देख के कोहलबर्ग की याद आ रही है, सब कोहलबर्ग से लिया गया है। बहुत अच्छे से कोहलबर्ग की थ्योरी को भी हमने पढ़ा हुआ है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन में क्या होता है, physical consequence of an action determine whether it is good और bad. Punishment, laws are not fixed but can be change for the good for society. बिल्कुल नहीं, ये तो रॉन्ग है क्योंकि change for good the society तो इंडिविजुअल में आता है, जो सेकंड स्टेज है सेकंड लेवल की, कन्वेंशन लेवल की। Good boy and good girl, one earns approval by being nice. हाँ, यही जो स्टेटमेंट है वो सही हो जाएगी, सही पूछा है ना हमसे। हाँ, तो जो ये होती है कन्वेंशनल लेवल की, अ, स्टेज है ये, जिसमें बच्चे क्या होते हैं कि अच्छा बना रहने की कोशिश करते हैं, वो वही मोरालिटी फॉलो करेंगे जिससे उन्हें शाबाशी मिलती है, उनसे उन, उनको कहा जाए कि हाँ ये बच्चा बहुत अच्छा है, अच्छे काम करता है, सिर्फ वो इस चीज़ के लिए अच्छा बना रहने की कोशिश करते हैं, आगे पीछे घूमते हैं अपने टीचर्स के, अपने मम्मी पापा के, ताकि वो उनकी नज़रों में अच्छा रहे। तो यही ठीक है कि one earns approval by being nice, ठीक है, चाहे वो अंदर से अच्छे हो या ना हो, लेकिन अच्छा बनने की कोशिश करते हैं। अगर आपको कोहलबर्ग की थ्योरी भी अच्छे से पढ़नी है पॉइंट टू पॉइंट तो आप पढ़ सकते हो, बहुत अच्छे से समझाया हुआ है।
द कंसेप्ट, और ऐसे क्वेश्चंस में हमेशा नोट का ध्यान रखना चाहिए कि यस पूछा हुआ है या नो पूछा हुआ है, तो हमसे तो करेक्ट ही पूछा गया था, बहुत मिस्टेक होती है ऐसे क्वेश्चंस में। The concept of private speech of children as proposed by Vygotsky, Vygotsky ने दिया है प्राइवेट स्पीच का कंसेप्ट। हमें पता है तीन टाइप की स्पीचेस, स्पीच इन्होंने दी थी बच्चे में। तो प्राइवेट स्पीच क्या होती है? प्राइवेट स्पीच बच्चे इसलिए करते हैं ताकि वो खुद को ही गाइड कर सकें। तो फर्स्ट ऑप्शन है shows that children are stupid, बिल्कुल नहीं, चिल्ड्रन स्टूपिड नहीं होते। Illustrates that children are egocentric, नहीं, वो ईगोसेंट्रिक स्पीच होती है। ईगोसेंट्रिक मतलब अपनी ही बड़बड़ करते रहना, सिर्फ अपने में ही। Shows that children love themselves, नहीं। Illustrate that children use speech to guide their own actions, अपने एक्शंस को गाइड करने के लिए ही वो प्राइवेट स्पीच का यूज़ करते हैं। लेकिन प्राइवेट स्पीच होती है उसको दूसरा भी सुन सकता है बंदा, मतलब बच्चों को लगता है कि वो खुद से बात कर रहे हैं लेकिन दूसरा भी सुन सकता है। According to Vygotsky learning can not be separated from, learning को किससे अलग नहीं किया जा सकता। वाइगोत्स्की की बात हो रही है तो वाइगोत्स्की ने सोशो कल्चर थ्योरी दी है, सोसाइटी और कल्चर पे ध्यान दिया है, तो ऐसा ही हमें ऑप्शन में ढूंढना है। परसेप्शन एंड अटेंशनल प्रोसेस, देखो अटेंशन और रिटेंशन पे बात की है अल्बर्ट बंडूरा ने, तो ये कट जाएगा। यस इट्स सोशल कॉन्टेक्स्ट, बिल्कुल सामाजिक संदर्भ से उसे अलग नहीं किया जाता। रीइंफोर्समेंट पे बात की है स्किनर और हल ने, मेजरेबल चेंज और बिहेवियर भी ऐसा कुछ नहीं है, तो अगर वाइगोत्स्की की बात करें तो सोशल कॉन्टेक्स्ट सही हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान लगा के बस यही काम करने होते हैं, उनकी थ्योरीज के बारे में पढ़ना होता है, समझना होता है, और कुछ चीज़ें हैं जो याद रखनी होती है, ओनली समझने और पढ़ने से काम नहीं चलता, याद भी रखनी होती है हमें कि किसने कौन सी थ्योरी दी है और क्या बोला है थ्योरी में। Progressive education entails that the classroom is, progressive education में क्लासरूम कैसा होना चाहिए? शिक्षक के पूर्ण नियंत्रण में होता है, बिल्कुल नहीं। लोकतांत्रिक होता है और समझने के लिए बच्चों को पर्याप्त स्थान दिया, स्थान दिया जाता है, बिल्कुल ठीक बात है। सत्तावादी होता है, नहीं, सत्तावादी नहीं होता। सबके लिए मुक्त होता है जिसमें शिक्षक अनुपस्थित होता है, अनुपस्थित नहीं होता, उपस्थित ही होता है, एब्सेंट नहीं होता, प्रेजेंट होता है और बच्चे आपस में वार्तालाप करते हैं, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। लोकतांत्रिक होता है और समझने के लिए बच्चों को बिल्कुल अच्छे से स्थान दिया जाता है, उनकी अंडरस्टैंडिंग को भी मान दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण भाषिक बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है? मतलब जिसमें भाषिक बुद्धि है, जो लैंग्वेज का अच्छे से यूज कर सकता है। हावर्ड गार्डनर ने बताई थी ऐसी चीजें, आठ टाइप की बुद्धि, मल्टी डायमेंशनल, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इंटेलिजेंस में से बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। तो फर्स्ट ऑप्शन है the ability to handle long chains of reasoning, reasoning की बात नहीं, ये मैथमेटिकल बुद्धि हो जाएगी रीजनिंग के लिए। Sensitivity to meaning and order of words and the varied issue of language, हाँ ठीक है। Sensitivity to pitch, melody and tone, melody and tone, music बुद्धि। The ability to notice and make distinction among others, ये, um, इंटरपर्सनल बुद्धि, तो सेकंड ऑप्शन ही सही हो जाएगा। Sensitivity to meaning and order of words, words शब्दों और अर्थ के कर्म तथा भाषा के विविध प्रयोगों के प्रति संवेदनशीलता, जैसे लेखकों में होती है ये बुद्धि, कवियों में होती है जो अच्छा लिखते हैं। लैंग्वेज डैश थॉट प्रोसेस, विचार प्रक्रिया का निर्धारण, मतलब language dash thought process can not determine the, नहीं, लैंग्वेज डिटरमाइन करती है। वाइगोत्स्की ने स्पेशल ये बात बोली है कि पहले लैंग्वेज आती है फिर थॉट आता है, जबकि पियाजे कहते हैं कि पहले थॉट आती है फिर लैंग्वेज आती है, तो ये बात भी ध्यान रखना।
लेव वाइगोत्स्की से ध्यान रखना, लेव वाइगोत्स्की का नाम एल से शुरू होता है तो वो यही बोलते हैं कि लैंग्वेज पहले आती है, बस इतना ध्यान रखना। Doesn't influence the thought process करती है influence, totally governs, totally governs भी नहीं करती, has an influence on our thought process, हाँ जो लैंग्वेज है वो हमारी विचार प्रक्रिया को प्रभावित करती है, बस इतनी सी बात है। A textbook of class 8 has following illustrations, women as teachers and maids, while men as doctors and pilots. मतलब जो लड़कियां हैं, फीमेल हैं, वो सिर्फ टीचर्स बनेंगी या फिर घरेलू काम करेंगी, और मैन है वो डॉक्टर बनेंगे या पायलट बनेंगे। तो ये किस तरह की थॉट है भाई? तो ये तो रूढ़िवादिता हो गई या फिर पक्षपात भी इसको बोल सकते हैं, पक्षपात वाला ऑप्शन। एम्पावरमेंट तो बिल्कुल नहीं है, स्टीरियोटाइपिंग ये है, रूढ़िवादिता, ठीक है, और लिंग स्थिरता भी नहीं है, लिंग रूढ़िवादिता जिसमें सिर्फ यही उनके मन में है, लिमिट होती है काम की कि लड़कियां यही कर सकती है, बस लड़के यही करेंगे, ये रूढ़िवादिताएं हैं जो बहुत खतरनाक है सोसाइटी के लिए। There are vast difference among the students of these are teachers need to be sensitive to. शिक्षार्थियों में बहुत विभिन्नताएं होती है, इनमें से किनके लिए शिक्षक को संवेदनशील, संवेदनशील होने की आवश्यकता है? ठीक है, संज्ञानात्मक क्षमताओं और सीखने के स्तरों पर आधारित भिन्नताएं, हाँ ठीक है। भाषा, जाति, लिंग, धर्म, समुदाय की विविधता पर आधारित भिन्नताएं, difference based on diversity of language, caste, हाँ बिल्कुल सही, ये भी जानकारी होनी चाहिए इन चीज़ों के बारे में भी, और कॉग्निटिव कैपेबिलिटीज़ के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। अब लैंग्वेज की विविधता के बारे में पता होगा उसे, तभी वो वैसी लैंग्वेज अपना पाएगा टीचर जो सबके लिए सुटेबल हो, तो both, both first and second answer हो जाएगा। Assessment by only paper pencil test, negative चीज़ है कि ओनली पेपर पेंसिल से ही असेसमेंट किया जाए। होलिस्टिक असेसमेंट को बढ़ावा देता है, बिल्कुल नहीं देता, ये तो लिमिट कर देता है। हाँ लिमिट असेसमेंट, असेसमेंट को इसने लिमिट कर दिया कि सिर्फ पेपर पेंसिल से ही होगी। समग्र मूल्यांकन को सुविधा नहीं, निरंतर मूल्यांकन को भी सुविधा प्रदान नहीं करता, तो लिमिट असेसमेंट। माध्यमिक विद्यालय की कक्षा में शिक्षिका के पास एक बधिर बच्चा है, उसके लिए महत्वपूर्ण है कि मतलब हियरिंग इम्पेयर्ड बच्चा है जो सुन नहीं सकता, तो विद्यालय सलाहकार से कहें कि वे बच्चे के अभिभावकों से बात करें तथा उन्हें अपने विद्यालय से हटाने के लिए कहें, बिल्कुल नहीं कहना। वह बच्चे को उस स्थान पर बैठाए जहां से वह शिक्षिका के होठ तथा चेहरे के भाव साफ तौर पर देख सके, हाँ ये बात ठीक है। उसके प्रति संकेत करे जिसे वह बच्चा बार बार भी नहीं कर पा रहा है, नहीं। बच्चे को डांट डांट कर डांटना फटकारना बिल्कुल नहीं है, तो सेकंड ऑप्शन ही सही हो जाएगा कि बच्चे को वैसी सीट पर बिठा दे जहां से वो उसके बिल्कुल, अ, संकेतों को समझ सके, हाव भाव को समझ सके, तो सेकंड ऑप्शन ही सही है। A teacher can effectively respond to the needs of the children from disadvantaged sections of society by। शिक्षक समाज के वंचित वर्ग के बच्चों की आवश्यकताओं को प्रभावपूर्ण तरीके से कैसे पूरा कर सकता है? कक्षा कक्ष के प्रत्येक बच्चे की आवश्यकता अनुसार अपना शिक्षण कौशल अपनाकर, हाँ ठीक है बात। उनकी पृष्ठभूमि की उपेक्षा करके, बिल्कुल नेगेटिव बात। उन्हें कक्षा कक्ष से अलग स्थान पर बैठाकर, नेगेटिव अगेन।
उन बच्चों को वंचित पृष्ठभूमि वाले बच्चों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण नहीं, सहानुभूति किसी को नहीं देनी होती हमें, ये तो उनका अधिकार है। तो कक्षा कक्ष के प्रत्येक बच्चे की आवश्यकता अनुसार अपना शिक्षण कौशल अपनाकर, यही बात बिल्कुल सही है, ठीक है। ऐसी मेथड्स अपनाएँ, ऐसी पेडागोजी को अपनाएँ जो हर चिल्ड्रन के हिसाब से फिट हो। चिल्ड्रन विद लर्निंग डिसेबिलिटी कैसे होते हैं? बहुत सक्रिय होते हैं, नहीं यार ज़्यादा सक्रिय नहीं हो पाते लोग, are very wise and mature नहीं, कैनॉट लर्न एनीथिंग ऐसी बात भी नहीं है। Struggle with some aspects of learning, हाँ लर्निंग के कुछ क्षेत्रों में संघर्ष करते हुए दिखते हैं। कुछ चीज़ें होती है जो उन्हें समझ आ जाती है, लेकिन कुछ चीज़ें होती है जिनमें उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो वो इसी में जूझते रहते हैं, संघर्ष करते हैं। फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है। शिक्षक बच्चों को सृजनात्मक विचारों के लिए प्रोत्साहित कर सकता है। एनकरेज करना है थिंकिंग को, तो giving the multiple choice questions नहीं, मल्टीपल अगर एमसीक्यूज दे देगा, जैसे अभी हमारे सामने चार ऑप्शंस है तो सिर्फ हमें चार ऑप्शंस में से एक को चूज करना पड़ेगा, तो ये हमारी क्रिएटिविटी को बढ़ावा नहीं दे रहा, तो ये ऑप्शन कट जाएगा। Asking them to think of different ways to solve a problem, हाँ ये बात ठीक है। आस्किंग देम टू मेमोराइज नहीं, आस्किंग देम रिकॉल बेस्ड, ये बिल्कुल नेगेटिव चीज़ें हैं मेमोराइज वगैरह करना, तो सेकंड ऑप्शन ही सही है कि मल्टीपल वेज में अपने आंसर्स को प्रेजेंट करने, अपने आंसर्स को लिखें, तो यही है जो उनकी क्रिएटिविटी को बढ़ावा देंगे। मल्टीपल वेज हमेशा ही पॉजिटिव वर्ड होता है। विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों से व्यवहार करने के लिए निम्नलिखित दार्शनिक दृष्टिकोणों में से किसका अनुसरण किया जाना चाहिए? विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, उन्हें समावेशी कक्षा का और नियमित विद्यालयों में अध्ययन करने का अधिकार प्राप्त है। हाँ प्राप्त है, बिल्कुल सही बात है। उन्हें किसी प्रकार की शिक्षा की आवश्यकता ही नहीं है, ऐसा नहीं है। उन्हें पृथक करने, उनकी शिक्षा किसी भिन्न शैक्षिक संस्था में होनी चाहिए, नहीं, इंक्लूसिव एजुकेशन इसके खिलाफ है। एक ही नियमित विद्यालयों में उनकी शिक्षा होनी चाहिए। उन्हें केवल व्यावसायिक प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए, केवल तो वैसे ही नेगेटिव होता है और बात भी नेगेटिव है। फर्स्ट ऑप्शन से ही सही है कि they have a right to inclusive education and study in regular schools. Learner centred approach means क्या होती है? अधिगमकर्ता जिसमें बच्चे एक्टिव होते हैं। उन विधियों को अपनाना जिसमें शिक्षक मुख्यकर्ता होता है, मुख्यकर्ता बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, छात्र होते हैं। वे विधियां जहां अधिगम में अधिगमकर्ता की अपनी पहल तथा प्रयास सम्मिलित होते हैं, बिल्कुल सही। Methods where learners own initiative and efforts are involve in learning. The teachers draw conclusions नहीं, ट्रेडिशनल एक्सपोजिटरी नहीं, तो सेकंड ऑप्शन ही सही हो जाएगा जहाँ पे अधिगमकर्ता ही अपनी पहल और प्रयास सम्मिलित होते हैं, उनकी सोच को भी महत्व दिया जाता है। Which one of the following is central to learning? सीखने के लिए प्रमुख क्या है? Imitation, meaning making, conditioning, rote memorising. देखो रोट मेमोराइजेशन तो नहीं है, किसी ने कंडीशनिंग भी कहा है जैसे पावलव ने दी थी, तो यहाँ से जो बेस्ट ऑप्शन बनेगा वो बनेगा मीनिंग मेकिंग, अर्थ निर्माण। अगर कोई बच्चा है वो किसी भी चीज़ का अर्थ निर्माण खुद से कर पा रहा है तो that means उसने लर्निंग की है, उसने वो चीज़ सीखी है, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है थर्टी, पियाजे तथा वाइगोत्स्की के अनुसार एक रचनात्मक कक्षा कक्ष अधिगम कैसा होता है? कक्षा कक्ष अधिगम शिक्षक द्वारा पुनर्बलन किया जाता है, बिल्कुल नहीं। शिक्षार्थियों द्वारा स्वयं सृजित किया जाता है और सक्रिय भूमिका है वो बच्चे निभाते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। शिक्षक द्वारा लिखवाया जाता है, उद्दीपक तथा अनुक्रिया से जोड़ होता है, नहीं। तो पियाजे और वाइगोत्स्की ने यही कहा है कि जो बच्चे हैं वो खुद एक्टिव होते हैं, अपने एनवायरनमेंट के साथ अंतःक्रिया करते हैं और is constructed by the students themselves who play an active role. तो सेकंड ऑप्शन यहाँ से सही हो जाएगा। तो ये थर्टी क्वेश्चन थे, दो हज़ार सोलह का पेपर था ये। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट पेपर करेंगे क्योंकि सीटेट हम साल में दो बार होता है तो हमारे पास चार पेपर हो गए टोटल। तो हम सारे वन बाय वन सॉल्व कर रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।